तो देश के सबसे बड़े उद्योगपती रिलाइंस इंडिस्ट्रीज के चैर्मेन मुकेश अमानी और रिलाइंस फाउंडेशन की चैरपरसन नीता अमानी के छोटे बेटे अनन्त अमानी की शादी का जश्ण चल रहा है अनन्त और रादी का मर्चंट आज एक दूसरे के हो जाएंगे यह तस्वीर इस वक्त आप देख रहा है जो खास गाड़ी तैयार की गई थी उससे उतरे अनन्त अमानी बाकी के जो महमान हैं वो पहले ही जियो वर्ल्ड सेंटर पहुँच चुके थे अपने पिता के साथ शादी के वेन्यू में अनन्त जा रहा है उस वक्त की यह तस्वीर आप देख रहा है नीता अमानी वो भी आपको नज़र आएंगी अनन्त और राधी का मर्चंट आज एक दूसरे के हो जाएंगे और अमानी परिवार के घर एंटीलिया से बारात बांदरा कुरला कॉंपलेक्स के लिए निकली है आठ बजे वर्माला की रस्म राध साढ़े नौ बजे अगनी को साक्षी मान कर साथ फेरे शादी की रस्मे हाला के दोपहर तीन बजे से ही शुरू हो गई थी और शादी की जो बाकी कारकरन है वो मुंबई के बांदरा कुरला कॉंपलेक्स में जी यू वर्म सेंटर में होंगे फिर कल यानी 13 जुलाई को शाम 6 बजे नीता मुकेश अमानी कल्चरल सेंटर में एक मिनी डिसेप्शन होगा 14 जुलाई को में रिसेप्शन इस ग्रेंड वेडिंग रिसेप्शन में कई नामी हस्तियां शामिल हो रही है अलग अलग तस्वीरें कुछ वक्त पहले की तस्वीरें और एक तरफ महमानों के खास महमानों के पहुंचने का सेलेबिटीज के पहुंचने का सिलसिला लगातार जारी और जो तमाम एक तरफ वो तस्वीर भी जब पूरा जो परिवार है वो एक फ्रेम में भी नज़र आया एक तरफ वो तस्वीरें जब अनन्त अपनी विशेश तौर परतायार गाड़ी से बाहर आये और पिता उन्हें जहां शादी होनी वहां तक लेकर गए और एक तरफ वो महमान वो सेलेबिटीज जो लगातार पहुंच रहे हैं इस शादी में शामिल होने के लिए फिल्म जगत के सितारे और ये बच्चन परिवार गीत संगीत और जौन सीना साफा भी उन्होंने बनभाया है खास तौर पर इस शादी के लिए तो एक तरफ सलेबिटीज के पहुंचने का सिलसला लगातार चल रहा है कारकरम क्या कुछ होना है वो भी हमने आपको बताया आज है अनंत राधिका की शादी तीन बजे से रसमें शुरू हो चुकी है और ये सिलसला चलता रहेगा 14 तारिको मेन रिसेप्शन भी होना है आज मुंबई में अलग ही तरह की रौनक है क्योंकि आज देश के सबसे बड़े ओद्यों के घराने में शादी है देश से लेकर पूरी दुनिया तक शादी के चर्चे है आज अमबानी परिवार में हर तरफ खुशिया है लोगों की जुबान पर मंगल गीत है देश्विदेश से महमान इस शादी में शरीक हुए है हर कोई अनन्त और राधिका को अपना आशिरवात दे रहा है एंटीलिया से अनन्त की बाराध ढोल लगाडे गाजे बाजे के साथ बड़ी धूम धाम से निकली जश्न में बाराती जम कर जूम रहे थे दो पहर तीन बजे से शादी की रस्म शुरू हो गई थी बांद्रा कुरला कॉम्पलेक्स के जियो वर्ड सेंटर में शादी के कारिक्रम रखे गए है जहां रात आट बजे से वर्माला की रस्म होगी लगन, साथ पेरे और सिंदूर दान की रस्म का समय साढ़े नौ बजे से शुरू होगा शादी समारों में शामिल होने के लिए पारंप्रिक ड्रस कोड रखा गया है मुकेश अम्बानी के छोटे बेटे अनन्त अम्बानी और अध्योग पती विरेन मर्चंट की बेटी राधिका मर्चंट आज हमेशा के लिए एक दूसरे के हो जाएंगे इसको लेकर अम्बानी परिवार में बेहत हर शोल लास है दोनों शादी के अटूट बंधन में बन कर साथ जन्मों के साथ ही बन जाएंगे जियो वर्ड सेंटर भारत के सबसे बड़े कनवेंशन सेंटर में से एक है इस ग्रैंट शादी में शामिल होने के लिए देश ही नहीं, बलकि विदेश से भी जानी मानी कई बड़ी हस्तियां मुंबई आई है जिसमें राजनीती, उद्योग और खेल जगत की हस्तियां पहुची है यानि कल 13 जुलाई को शाम 6 बजे, नीता मुके शंबानी कल्चरल सेंटर में मिनी रिशेप्षन होगा और 14 जुलाई को मुखे रिशेप्षन होगा इस ग्रैंट वेडिंग रिशेप्षन में कई मशूर हस्तियां पहुचेंगी शादी से पहले वरवधू को आशिरवाद के लिए एंटीलिया में शिवशक्ती का भव्य अनुस्ठान किया गया जिसे उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर के पुजारियों ने संपन्न करवाया इश्वर का आशिरवाद लेने के लिए अनन्त और राधिका दोनों ने पूजा की साथ ही मुकेश अमबानी और नीता अमबानी ने पूरे विधी विधान से शिवलिंग का अपिशेक किया पुजारियों की मौजूद्गी में हवन और महा आर्थी के साथ अनुस्ठान संपन्न हुआ वहीं गायक कैलाश खेर और अण्वीर सिंग ने भक्ति के गीत पर प्रफॉर्म कर आयोजन में चार चान लगा दिये अनंद और राधिका की शादी की रसमें 3 जुलाई से ही शुरू हो गई थी लेकिन आज इन दोनों की जिंदिगी के लिए बहुत बड़ा दिन है मौंबई में अनंद अमबानी और राधिका की ग्रैंट वेटिंग की गवहा पूरी दुनिया बन रही है ब्यूरो रिपोर्ट न्यूस 18